adhi फ्रेंद वेकट भी अटेशनल तो आज हम बनाएंगे बहुत Vy आसान तरीके से मुदक जिसे आप मिल्क पॉड़र से बहुत भी आराम से बना सकते हैं तो चली इसे बनाना शुरू करते हैं मिल्क पॉडर से मावा मुदक बनाने के लिए यहां मैंने एक कप मिल्क पॉडर लिया है एक कप उबलावा थंदा क्यावा दूद लिया है तीन चमच चीनी लिया है आधी छोटी चमच लाईची पॉडर लिया है एक पैनल इस में दूद एट करें अभी गैस की फ्लेम को अउन नहीं करें अभी से दूद पॉडर्र एट करें ऄसे उsmंद चमा गहई टेंट करें किन सब को मिक्स कर दे अभी चैस गास इसट की सब kilo on नहीं करना सब एक देदा लगातार चलाते रहें वोगह तो इसके मिडियम फिलेंगे वह तो ख्रॉद में बसाद पकाईगे ऐख आगे ऐस करें करें नेफ मतम knapp करने और इसके सेता मिक्स करदेंगे और इसके क्राइब और भी मिक्स कर देंगे और लगातार चलाते वे पकायाँ थोड़ देर में ही ही गाणा होनी लगेगा कि चमर्च एक सिकंग दी भी नहीं भी रोके लगातार चलाते रहा तो यह तले में गुपक जैएगा और जल जाएगा back यह देखे गणाँ हो ना शुरू ओ गया है 3-4 मिनिट में यह बिलकुल गणा ओ जाएगा पिसले लगातार चलाते रहे इस बढम हो गए और यह देखिए बिल्कुल मावा का शेप में आ गया है और यह पैंसे भी अलग होने लगा है इसे हम थोड़ा सा और पकाएंगे इसे लगातार चलाते रहें बस थोड़ा सा और पकाना है कि ताकि एक जिगे पर आखे इखटा हो जाए तो यह पक्ते भी देखिए गाड़ा हो चुका यह पूरी तरह सा तीन से चारि मिनट में तयार हो गया है तो हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगा इसके बाद मसल मसल के चिखना कर लेगा इसके बाद इसके मुद्रक के शेप में बना प स्षादे दासर के चिकना कर लिया है आब मोल्ड को थोड़ा सा फट यह से करेंगे इस तरह से दोनों साइड से है अरहा थो पर थोड़ा सा घी लगा लेंगे ऑप सीस्केशन लेंगे और या ऑर रहित Zarge कि अच्छे बहरेंगे टोनों साईड से और इस तरह से बन कर देंगे और जो भी एक्स्ट्राव होगा मावा इसे साइड से निकाल देंगे अब इसे हम अनमोल्ड करेंगे नीचे से एक मोदग बनके तयार है इस तरह से हम दूसरे मोदग भी बना लेंगे तो फ्रेंड सारे मोदक बनके तयार हैं आपने देखा दूथ पॉर्डर से मोदक बनाना कितना आसान है तो आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी और रेसिपी पसंद आये तो आप हमेशा की तरह लाइक शेर सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो